हेलो दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों? आज एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हार-, हाजिर हो रहा हूं। आपको Examination form kaise bhare, अब किस क्लास का भरना है, बीबीए है, BCA, LLB, BPEd, BSc, AG, second semester और फोर्थ सेमेस्टर का पूरा प्रोसेस मैं आपको रजिस्ट्रेशन से लेके पेमेंट तक दिखाऊंगा। बस आपको वीडियो को शुरू से अंत तक बने रहना, कंप्लीटली देखना है ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो सके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहली चीज़ कि दोस्तों आपको फॉर्म किसका भरना है, अब आपको बीबीए का भरना है कि बीसीए का भरना है या किस सेमेस्टर का भरना है। तो सबसे पहली चीज़ कि आपको, अ, क्या नाम एग्जामिनेशन जो कि वेबसाइट है ऑफिशियली उस पर आ जाना है। एग्जामिनेशन ऑफिशियली मतलब कि यहाँ पे जो एग्जामिनेशन फॉर्म की वेबसाइट है इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आने के बाद आपको यहाँ पर इसके बाद UG PG event semester exam forms पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तैसे ही जो है ये आपके सामने खुलकर आ जाएगा। ठीक है, इसके थर्ड ऑप्शन पे इसके साथ ही इसमें आपको यूजी इवेंट लिखा होगा, यूजी इवेंट सेमेस्टर लिखा हुआ है क्योंकि दो चार जो है इसके लिए है। ठीक है, तो ये चीज़ें। उसके बाद आप आ जाएंगे यहाँ पर, आपको किस क्लास का करना है, बीबीए का है, बीसीए का है, बीपीएड का है कि किसका है, तो आपको यहाँ से अपने जो है सेमेस्टर को चूज करना होगा। अगर आप बीबीए का भर रहे हैं तो बीबीए को चूज करिए, बीसीए भर रहे हैं तो बीसीए चूज, एलएलबी चूज, किसी का भी। तो यहाँ पर बीबीए फोर्थ सेमेस्टर का फॉर्म भरना है। अब फोर्थ सेमेस्टर का फॉर्म भरने के लिए आपको सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन यानी रोल नंबर आपको डालना होगा। अब रोल नंबर मैं आपको डाल के आपको दिखाता हूँ, बहुत आसान है, आप खुद से भी इसको कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। सिक्स ये डाल दिया। यहाँ आने के बाद मैंने यहाँ पर इनके फादर या मदर में से दोनों में से कोई एक नाम आपको डाल देना है। ये मैंने डाल दिया और डालने के बाद यहाँ पे आ गया। अब किस ईयर में पास आउट है वो आपको यहाँ डालना होगा। डालने के बाद यहाँ इस पर क्लिक कर दीजिएगा, अगर कैप्चा समझ में ना आए तब। उसके बाद आप यहाँ इजी वे में ई डी एक्स ए डालने के बाद सर्च पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही सर्च पर क्लिक करेंगे पूरी डिटेल सिमिलर खुल के आ जाएगी, सब कुछ आप अच्छे से चेक कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर ठीक है, उसके बाद प्रोसीड टू रजिस्ट्रेशन। एक चीज़ का गौर करिएगा, यहाँ पर ये जो दिया हुआ है, ये चीज़ आपकी जो दी हुई है, ये चीज़, ये ध्यान दीजिएगा कि सेकेंड फोर्थ सेमेस्टर आपका ये शो होना चाहिए, वरना नहीं तो गलती से कभी-कभी फॉर्म सेकेंड सेमेस्टर में ये उठ जाता है, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान दें। ठीक है, उसके बाद प्रोसीड टू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करिए। उसके बाद फॉर्म आपके सामने खुल कर आ जाएगा। उसके बाद जर्नल है, ये सारी कैटेगरी चूज कर लीजिए। कैटेगरी क्या है, ओबीसी है, जनरल, एससी है। उसके बाद यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे रिलीजियस को चूज करना है, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन क्या है, इसको चूज कर लिए। चूज करने के बाद आपको यहाँ पर क्या नाम है, अगर डेट ऑफ बर्थ सही करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर address, mobile number, email ID, ठीक। तो मैं एड्रेस और वो सारी चीज़ें डालकर और नीचे यहाँ आने के बाद बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटर चूज़ करना है, सारे पेपर सारे स्टेप बाय स्टेप आपको क्लियर करता हूँ मैं। सब कुछ डाल दिया। अब पेपर आपको किस में देना है, हिंदी की इंग्लिश किस में देना है उसको चूज़ कर लीजिए। आप इंग्लिश देना चाहते हैं, बाकी चीज़ें आ गई। अगर आपका रिजल्ट आ गया है तो नंबर डाल दीजिए, ना आया तो यहाँ डाल के और यहाँ जो है यस I agree पर क्लिक कर दीजिए। यस I agree पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर V S D E T N जो कैप्चा लिखा है उसको डाल के सबमिट सेव फॉर्म पर क्लिक करिए। अब ये फॉर्म आपका पूरा कंप्लीटेड आ चुका है। फीस वगैरह अगर आपकी कितनी है वो फीस भी आ चुकी है। अब पेमेंट पे चले जाते हैं, ठीक है। अब जैसे ही पे नाउ पे आप क्लिक करेंगे, इस नंबर को आप नोट कर लीजिए। आप किसी भी क्लास का भरे कोई दिक्कत नहीं, इजी वे में आप कर सकते हैं। इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे इस पर क्लिक करेंगे ये सीधे पेमेंट के गेटवे पे ले जाएगा। आपके नाम, एड्रेस सब कुछ आ जाएगा। आने के बाद आपको किससे पेमेंट करना है, debit card, credit card, net banking, Paytm wallet, UPI. तो मैं यूपीआई के क्यूआर कोड से पेमेंट करूंगा और पेमेंट करके अभी आपको दिखाता हूं। मेक पेमेंट पे मैंने क्लिक किया। जैसे मैंने मेक पेमेंट पे क्लिक किया उसके बाद मेरे सामने कोड आ गया। अब मैं यहाँ पर पेमेंट को जो है एक्सेप्ट करता हूँ दोस्तों, मैं वो भी दिखा देता हूँ आपको। अपने जो है जी पे या किसी पर भी चले जाना है। तो मैं ऐसा करता हूँ कि अपने जो है जी पे को एक्टिव करता हूँ। एक्टिव करने के बाद पेमेंट भी आपको करके इसी वे दिखा देता हूँ। पेमेंट के साथ आपका आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों ये आ गया, ये मैंने डाल दिया। यहाँ पे कैप्चा डाल के इस मैंने क्यूआर कोड स्कैन करके और पेमेंट अब करने जा रहा हूँ। जैसे ही पेमेंट मेरा डन होगा और तुरंत मेरे, मुझको मेरे जो पेमेंट स्लिप मेरे सामने ला के रख देगा। अभी पेमेंट यहाँ मेरे जो है डन हो चुकी है और ये प्रोसेस में इसको डन किया, ये डन हो गया। स्लिप आ गई। इस स्लिप को आप प्रिंट निकाल लीजिए। प्रिंट करके आसानी के साथ जो भी प्रिंटर है आपका कंट्रोल पी कर दीजिए। उसके बाद यहीं से इस नंबर को कॉपी कर लीजिए। ऑलरेडी मैंने कॉपी किया था लेकिन फिर भी मैं दिखा देता हूँ। कॉपी करिए। कॉपी करने के बाद आपको होम पर या यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर रीप्रिंट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, click करेंगे, उसके बाद यहाँ पे जो फॉर्म नंबर मैंने कॉपी किया वो लिया।
Call from plus nine one seven O seven.
उसके बाद यहाँ पे कैप्चा आ गया, कैप्चा डाल दीजिए। अब बहुत आसानी के साथ आप इसको कर सकते हैं दोस्तों, किसी बिना किसी परेशानी के। ये सर्च पे इसको जैसे क्लिक किया आपके सामने पूरा फॉर्म आ गया। इस फॉर्म को आप डाउनलोड कर लीजिए कंप्लीटली और उसके बाद जो है यहाँ पर पेमेंट आप जो है जाके कर सकते हैं। प्रिंट आउट निकाल लीजिए। पेमेंट भी किया मैंने, आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप दिखा दिया, प्रिंट आउट डाल दिया, प्रिंट होके मेरा फॉर्म बाहर आ गया। तो आपको ज़्यादा कुछ परेशानी होने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा आपको जो है, अ, पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि आसानी के साथ आप खुद भी कर सकते हो। कोई टेंशन की बात नहीं है दोस्तों। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपको पूरी रिप्लाई देता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए घर पर रहें, सुरक्षित रहें।